नमस्कार दोस्तों मैं अजीत कुमार स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल genius academy पे। दोस्तों जैसा कि आप लोग के स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा कि आज मैं 25 इंपॉर्टेंट विज्ञान का जो है दोस्तों 25 अति महत्वपूर्ण प्रश्न आज हम लोग क्या करने वाले हैं, देखने वाले हैं। तो ये पार्ट सिक्स है आप लोग का, कितना दोस्तों पार्ट सिक्स, इससे पहले पांच वीडियो बन चुका है विज्ञान से रिलेटेड। तो आइए पांच वीडियो भी आप लोग देख लेंगे और जो आज का विज्ञान का 25 अति महत्वपूर्ण प्रश्न है वो देख लेते हैं। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो genius academy को दोस्तों सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें और बगल में बेल आइकन है उसे प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं हम लोग पहला क्वेश्चन की ओर। क्या कहता है मेरा पहला क्वेश्चन दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है और एंड तक आप लोग अवश्य देख लें वीडियो को। दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है जैसे कि पहला क्वेश्चन है, ध्वनि का वेग अधिकतम होता है। ध्वनि का वेग जो है किसमें अधिकतम होता है? तो आपका ऑप्शन है दोस्तों वायु में, जल में, स्टील में, निर्वात में। तो आपका जो है ना दोस्तों ध्वनि का वेग अधिकतम मतलब ज़्यादा से ज़्यादा किस में होता है? तो इसमें आपका स्टील हो जाएगा, जल तो बिल्कुल नहीं होगा इसमें दोस्तों, और आपका इसमें स्टील इधर राइट आंसर, मतलब ध्वनि का वेग क्या है अधिकतम स्टील में होता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आपका दोस्तों, दूसरा नंबर है किस रंग का तरंगदैर्ध्य कम होता है? किस रंग का तरंगदैर्घ्य कम होता है? तो दोस्तों आप लोग क्या बैनी आह पीनाला जो सात रंगों का एक मिश्रण है, स्पेक्ट्रम जिसको हम लोग कहते हैं, उसमें लाल रंग जो है ना दोस्तों सबसे ऊपर रहता है। आइए हम लोग फिगर के अनुसार इसको हम लोग अगर समझ लें तो इससे काफ़ी सारा क्वेश्चन हम लोग हल कर सकते हैं। मतलब एक वाइट लाइट है दोस्तों क्रॉस करता है तो इसमें सात रंग निकलते हैं। कितना दोस्तों? सात रंग निकलते हैं, ठीक है। और सबसे ऊपर जो होता है दोस्तों लाल होता है, ठीक है, और सबसे नीचे जो होता है बैगनी होता है आपका, ठीक ना। कौन सा दोस्तों? बैगनी होता है। तो जो जो सबसे नीचे रहता है उसका जो विचलन सबसे ज्यादा होता है, ठीक ना दोस्तों, विचलन जो है सबसे ज्यादा होता है और तरंगदैर्घ्य सबसे कम होता है। और लाल का दोस्तों तरंगदैर्घ्य सबसे ज्यादा होता है और विचलन सबसे कम होता है। तो आप इसमें किस रंगों का तरंगदैर्घ्य सबसे कम है, तो कम जो है आपका बैगनी हो जाएगा। अगर यही रहता दोस्तों ज्यादा रहता, ये एक प्रिज्म है मेरा, क्या है, एक प्रिज्म है, और इसी से सात रंगों से विभक्त हो जाती है। तो आइए इसका दूसरा का क्या राइट आंसर हो जाएगा, किस रंगों का तरंगदैर्घ्य सबसे कम है, तो कम सबसे है, ज्यादा है मतलब बैगनी का है दोस्तों कम है। और यही रहता कि सबसे कम विचलन कौन सा है, तो ये हम लोग लाल को टिकअप कर देते हैं। यही रहता दोस्तों कि तरंगदैर्घ्य सबसे ज्यादा किसका है, तो लाल का होता। और यही रहता दोस्तों कि तरंगदैर्घ्य सबसे कम है, तो ये तो बैगनी हो ही गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, इसी प्रकार हम लोग एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। क्या कह रहा है, वायु में ध्वनि का वेग स्वतंत्र होता है। तो वायु में जो ध्वनि का वेग होता है स्वतंत्र होता है, तो आपका ऑप्शन है दाब से, घनत्व से, आर्द्रता से और तापमान से। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दाब से, मतलब प्रेशर से है जो ना दोस्तों स्वतंत्र होता है। ध्वनि का वेग प्रेशर पे अगर वायु में चला गया तो वो ध्वनि में प्रेशर नहीं रहता है, मतलब प्रेशर से वो स्वतंत्र रहता है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आपका पांचवा चौथा नंबर है दोस्तों, प्राथमिक रंग कहा जाता है? तो आपका ऑप्शन है प्राथमिक रंग किसको किसको कहा जाता है। आपका ऑप्शन है पहला ए जो है पीला हरा नीला, बी में कहता है लाल हरा नीला, और सी में कह रहा है नीला लाल बैगनी, और डी में क्या कहता है इनमें से कोई नहीं। ठीक है दोस्तों, तो आपका इसमें राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? बिल्कुल सही बी हो जाएगा। प्राथमिक रंग हम लोग लाल को, हरा को, नीला को कहते हैं। किसको किसको? लाल हरा नीला को हम लोग प्राथमिक रंग कहते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्या कहता है दोस्तों, पांचवा नंबर है आपका, परमाणु की प्रभावी त्रिज्या होती है। परमाणु की जो प्रभावी त्रिज्या कितनी होती है? दस, ten to the power minus six metre, ten to the power minus ten metre, ten to the power minus four metre और ten to the power minus fifteen metre. तो आपका जो इसमें राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ten to the power minus ten metre जो है ना, क्या है, परमाणु की प्रभावी त्रिज्या होती है ten to the power minus ten metre. चलिए बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है, छठा नंबर है, वीडियो को एंड तक आप लोग अवश्य देखें। तंबाकू में विषैला पदार्थ होता है। तंबाकू में जो है दोस्तों, तंबाकू मना करता है खाने के लिए, तो उसमें कौन सा ऐसा विषैला पदार्थ होता है? तो आपका है ऑप्शन है निकोटीन, एस्प्रिन और फिनॉल और ग्रेफाइट। तो आपका इसमें जो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा निकोटीन रहता है। तंबाकू में जो है दोस्तों एक विषैला पदार्थ पाया जाता है जो बहुत ही खराबी करता है, वो निकोटीन होता है। और ग्रेफाइट तो हीरा का जो दोस्तों अप्रूव है, चांदी का अप्रूव। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्या कहता है आपका सातवां नंबर क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, कैफीन कहाँ पाया जाता है? कैफीन जो है दोस्तों वो कहाँ पाया जाता है? तो इसमें आपका ऑप्शन दिया हुआ है तंबाकू, आलू, कॉफी, पालक। तो कैफीन जो है ना दोस्तों, कैफीन आपका जो कॉफी है ना, कॉफी में पाया जाता है। कैफीन क्या चीज में? कॉफी में पाया जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्या कहता है आपका एक सातवां नंबर, आठवां नंबर दोस्तों है, एक एवोग्रो गाड्रो, एक एवोगाड्रो संख्या माना मान होगा। एक एवोगाड्रो संख्या का कितना मान होता है? आपका पहला ऑप्शन है सिक्स पॉइंट जीरो टू टू गुने ten to the power minus twenty three, और बी ऑप्शन है six point zero two two गुने ten to the power twenty three, और सी ऑप्शन है six point zero two two गुने ten to the power minus nineteen, और सी ऑप्शन है six point zero two two गुने ten to the power nineteen. तो इसमें आपका जो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा जो है B number six point zero two two गुने ten to the power twenty three जो है दोस्तों बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। ठीक है ना, एक एवोगाड्रो का मान कितना होता है six point zero two two गुने ten to the power twenty three. चलिए बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नाइन नंबर कह रहा है, नींबू का रस का पीएच मान कितना होता है? नींबू में जो रस होता है उसका एक पीएच स्केल पे मापा जाता है, तो पीएच मान उसका कितना होता है? तो आपका ऑप्शन है nine point zero, zero, two point four और सेवन पॉइंट जीरो।
तो आपका नाइन का टू पॉइंट फोर हो जाएगा दोस्तों, आंसर सही। और दोस्तों पानी का पीएच मान सात होता है और ये पानी जो उदासीन होता है क्योंकि इसका पीएच मान सात होता है और सात से ज़्यादा वाले का पीएच मान हो जाएगा दोस्तों क्षारीय हो जाता है और सात से कम होता है तो ये अम्लीय हो जाता है। तो आपका नींबू का रस एक अम्लीय हो गया और इसका पीएच मान कितना हो गया, टू पॉइंट फोर हो गया, ठीक ना दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट, क्या कहता है आपका टेन नंबर क्वेश्चन है, नींबू में कौन सा अम्ल होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बार बार पूछा जाता रहता है, नींबू में कौन सा अम्ल होता है? तो आपका ऑप्शन है टार्टेरिक, ब्यूटूटेरिक और साइट्रिक, फॉर्मिक। दोस्तों टेन नंबर का आपका साइट्रिक अम्ल है जो नींबू में पाया जाता है। नींबू में कौन सा अम्ल? साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। फॉर्मिक अम्ल चींटी समय पाए जाते रहते हैं, तो इसमें टाइट्रिक साइट्रिक अम्ल हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट, क्या कहता है आपका दसवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बॉक्साइट किसका महत्वपूर्ण अयस्क है? बॉक्साइट जो है, बॉक्साइट किसका महत्वपूर्ण अयस्क है? आपका ऑप्शन है जिंक, तांबा, अभ्रक, एल्युमिनियम। एल्युमिनियम का दोस्तों, एल्युमिनियम का ही प्रूफ है क्या चीज महत्वपूर्ण अयस्क बॉक्साइट है। बॉक्साइट जो है एल्युमिनियम का अयस्क है, इसमें आपका एल्युमिनियम हो जाएगा, आंसर सही हो जाएगा दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को दोस्तों, क्या कहता है बारह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों आपका, क्या कह रहा है पीतल खाली स्थान की मिश्र धातु है। पीतल खाली स्थान की मिश्र धातु है, तो आपका ऑप्शन है ए नंबर है तांबा और टीन, बी है तांबा और जस्ता, सी है जस्ता और एल्युमिनियम, और चौथा क्या कहता है तांबा और लोहा। तो पीतल किसका किसका मिश्र धातु है दोस्तों? बिल्कुल सही, तांबा और जस्ता का जो है, तांबा और जस्ता का पीतल जो है मिश्र धातु है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट, क्या कहता है दोस्तों तेईस नंबर, और आप लोग इस क्वेश्चंस को अच्छे से देखें और याद कर ले दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जाके कर लें। तो क्या कह रहा है तेरह नंबर, पारा का अयस्क खाली स्थान है। पारा का अयस्क जो है दोस्तों कौन कौन है? तो आपका ऑप्शन है गैलेनाई, गैलेना, कैलोमाइट और सिनेबार, पेटसाइट, पेटसाइट। तो दोस्तों ये तो बहुत सिंपल है, पारा का अयस्क कौन नहीं जानता है कि सिनेबार होता है। क्या चीज दोस्तों, पारा का अयस्क सिनेबार होता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट, क्या कहता है आपका चौदह नंबर दोस्तों, कह रहा है ब्रोंजो, ब्रोंज मतलब कांस, कांसा होता है, कांसा एक मिश्र धातु है, कांसा एक मिश्र धातु है। ऑप्शन है दोस्तों कॉपर एवं लेड का, कॉपर एवं आयरन का, जिंक और टीन का, और कॉपर और टीन का। तो दोस्तों कांसा जो है ना ये कॉपर और टीन का एक मिश्र धातु है, ये दोनों के मिश्रण से कांसा जो ब्रोंज कहते हैं हम लोग वो बनता है। क्या चीज, कॉपर और टीन से। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट, क्या कहता है आप लोग का पंद्रह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बेसेमर, बेसेमर प्रक्रम में बनाया जाता है, बेसेमर प्रक्रम में बनाए जाते हैं। ऑप्शन है दोस्तों टीन, अमोनिया, इस्पात, हाइड्रोजन। तो पंद्रह का आपका राइट आंसर दोस्तों इस्पात हो जाएगा, इसमें आपका सही आंसर। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कहता है, सोलह नंबर। दोस्तों काफी महत्वपूर्ण है ये क्वेश्चन। क्या कह रहा है, कांच निम्नलिखित का मिश्रण है, कांच निम्नलिखित का मिश्रण है। आपका ऑप्शन है क्वार्ट्ज और अभ्रक, बालू और सिल्ट, बालू और सिलिकेट, इनमें से कोई नहीं। तो आपका सोलह का इसमें जो आपका ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है दोस्तों, बालू और सिलिकेट, वो आपका कांच का निम्नलिखित मिश्रण, कांच क्या क्या चीज से बनाया जाता है दोस्तों, जो मिश्रण है बालू और सिलिकेट का। तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो है सही है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्या कहता है दोस्तों, सत्रह नंबर है, लोहा का शुद्धतम रूप है। आपका ऑप्शन है स्टील, पिटवा लोहा, ढलवा लोहा, स्टेनलेस स्टील। तो इसमें जो सत्रह का आपका राइट आंसर हो जाएगा पिटवा लोहा है ना दोस्तों। तो लोहा का सबसे शुद्धतम रूप है पिटवा लोहा। आप लोग इतना सोच ले, जान ले कि ये जो लोहा का सबसे शुद्धतम रूप जो है पिटवा लोहा है, पिटवा लोहा, ठीक है ना दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, अठारह नंबर है, अधिकांश लोहा निम्न में से प्राप्त किया जाता है। अधिकांश लोहा निम्न मतलब क्या चीज से प्राप्त किया जाता है, तो ऑप्शन है हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सीडेराइट और आयरन पाइराइट। तो दोस्तों मैं बता दूं आपको कि हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सीडेराइट ये सब तो एक से एक, लेकिन जो है दोस्तों लोहा का सबसे मतलब अधिक अधिकांश हेमेटाइट से प्राप्त किया जाता है। हेमेटाइट सबसे शुद्धतम रूप है हेमेटाइट, और हेमेटाइट से ही अधिकतर लोहा जो है प्रदान किया जाता है, पाया जाता है हेमेटाइट में। तो आपका ऑप्शन नंबर जो ए है आप लोग रट ले, सही है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्या कहता है दोस्तों, उन्नीस नंबर है आप लोग का, मानव द्वारा निर्मित प्रथम संश्लिष्ट रेशा था, सिंथेटिक फीवर्स। जो कौन सा रेशा दोस्तों मानव द्वारा सबसे पहले प्रथम जो था कौन सा रेशा था, तो आपका ऑप्शन है नायलॉन, रे, रेयान, टेरिकॉट और पॉलिस्टर। तो आपका जो उन्नीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ये नायलॉन होगा। इसमें नायलॉन जो आपका प्रथम रेशा था मानव द्वारा निर्माण किया गया, मानव निर्मित प्रथम रेशा नायलॉन था। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों बीसवां नंबर क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, और आपका गन पाउडर किसका प्रथम, गन पाउडर किसका मिश्रण होता है? जो गन पाउडर होता है दोस्तों किसका मिश्रण होता है? तो आपका ऑप्शन है ए नंबर है सल्फर कार्बन फास्फोरस, बी क्या कह रहा है सल्फर चारकोल और सोरा, और सी कह रहा है सल्फर रेत पोटाशियम और चारकोल, और डी कह रहा है दोस्तों सल्फर चारकोल कार्बन और नाइट्रोजन। तो इसमें आपको क्या ऑप्शन सही लग रहा है सो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए दोस्तों। बिल्कुल सही आपका बी जो ऑप्शन है बिल्कुल सही है दोस्तों, सल्फर चारकोल और सोरा जो है ये इसका गन पाउडर बनाने का एक मिश्रण है, सल्फर चारकोल और सोरा। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है आप लोग का, काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। गन धातु में होता है, गन जो धातु में कौन, गन धातु में क्या क्या होता है? तो आपका ऑप्शन है दोस्तों C U S N N I, N B S N A N, C U S N Z N और अब डी है जो दोस्तों सी यू तथा एस एन। दोस्तों आपका इसमें जो सी यू जो कॉपर होता है और एस एन जो दोस्तों जो टीन होता है और ये जेड एन जिंक होता है, मतलब कॉपर टीन और जिंक गन धातु में होता है। आपका राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। मतलब जो है आपका ये सिंबल जो है इस पे मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग को देखने का अगर इच्छा हो तो जाके मेरे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, वीडियो को देख ले। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों, एक बाईस नंबर क्वेश्चन है, क्या कह रहा है टाँका मतलब शोल्डर जो है खाली स्थान से बनी मिश्र धातु है। तो आपका ऑप्शन है रांगा और तांबा, सीसा और तांबा, रांगा और सीसा और सीसा और टीन का। तो आपका इसमें बाईस का जो दोस्तों है आपका डी नंबर ऑप्शन सीसा और टीन का जो है एक बना मिश्र धातु है टांका। टांका जो कहते हैं शोल्डर, शोल्डर कहते हैं ना, वही किसका किसका, सीसा और टीन का हम लोग का मिश्र धातु है, सीसा और टीन, सीसा और टीन, याद कर ले दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या कह रहा है आपका तेईस नंबर है दोस्तों, निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु है, सबसे भारी धातु कौन है? तो आपका ऑप्शन नंबर ए है एल्युमिनियम, तांबा, सी कह रहा है चांदी और डी कह रहा है यूरेनियम। तो सबसे भारी धातु जो है दोस्तों आपका यूरेनियम है। कौन सा? यूरेनियम सबसे भारी धातु है, सबसे भारी धातु यूरेनियम है। आप लोग रट ले इसको, ठीक ना। एल्युमिनियम को हम लोग ए एल से सिंबॉलिक करते हैं, इस टाइप से चांदी एस एन। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों, ए यू कहते हैं। चलिए बढ़ते हैं, क्या कहता है चौबीस नंबर आपका है क्वेश्चन, पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख संघटकों में शामिल है। पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख संघटकों में शामिल हैं। तो आपका ए ऑप्शन क्या कह रहा है? सिलिका, एल्यूमिनिया और मैग्नीशियम, मैग्नीशिया। बी कह रहा है लाइम, सिलिका और मैग्नेशिया, मैग्नेशिया। सी कह रहा है दोस्तों लाइम, सिलिका और आयरन ऑक्साइड। और डी दोस्तों कह रहा है आपका लाइम, क्या कह रहा है? लाइम, सिलिका और एल्युमिनियम, एल्युमिनिया। तो इसमें आपका जो 24 का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा, लाइम, सिलिका और एलुमिना, एलुमिना, लाइम, सिलिका और एलुमिना क्या चीज का है? पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख संघटकों में शामिल कौन-कौन है? लाइम, सिलिका और एलुमिना। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों, 25 नंबर क्वेश्चन है और इसी पे मैं अपना वीडियो को एंड करूंगा। क्या कह रहा है? सबसे शुद्ध कोयला कौन, क्यों का प्रकार कौन सा है? सबसे शुद्ध कोयले का प्रकार कौन सा है? तो आपका ऑप्शन है पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस, एंथ्रासाइट। दोस्तों ये तो सभी को पता है कि एंथ्रासाइट सबसे शुद्धतम कोयला है, मतलब शुद्ध कोयले का रूप है। एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट, पीट, चार कोयले का कितने प्रकार होते हैं दोस्तों? चार अयस्क, मतलब चार प्रकार के कोयले होते हैं, जिसमें दोस्तों एंथ्रासाइट में आप लोग का है 96% कार्बन पाया जाता है और बिटुमिनस लिग्नाइट में इससे कम पाया जाता है, 75 के अप्रोक्सीमेटली पाया जाता है। पीट सबसे कम पाया जाता है पीट में। तो आपका सबसे शुद्धतम रूप कोयला का कौन सा हो गया दोस्तों? एंथ्रासाइट हो गया, ठीक ना दोस्तों। और आपके स्क्रीन के ऊपर भी इसी संबंधित कुछ वीडियो दिख रहा होगा, आप लोग उसे भी हो सकता है तो देख लें। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल आइकन है उसे प्रेस कर लें दोस्तों, क्योंकि मेरा नोटिफिकेशन जो वीडियो डालूंगा आप तक तुरंत पहुंचता रहे। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में भी आप लोग के लिए कुछ हेल्पफुल वीडियो डाला गया है, उसको भी आप लोग देख सकते हैं। तो thanks for watching और मिलते रहेंगे ऐसे ही वीडियो के साथ। दोस्तों यहाँ पे विज्ञान, सोशल साइंस और मैथ्स रीजनिंग भी का वीडियो डाला जाता है इस चैनल पे, तो आप लोग देखना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे बाय बाय, अलविदा कहिए। Thanks for watching, next video में मिलते हैं। धन्यवाद दोस्तों।